दोस्तो ये है टेक्नो कंपनी के दो सस्ते बजट रेंज में आने वाले स्मार्टफोन जिसमें पहला स्मार्टफोन तो टेक्नो की पॉप सिरीज का है जिसका नाम है टेक्नो पॉप 8 और दूसरा है टेक्नो की स्पार्क सिरीज का टेक्नो स्पार्क गो 2024 तो आज की इस वीडि 4GB RAM, 64GB के internal storage के साथ मिल रहा है आपको 6499 रुपे का Tecno Spark Go 2024, 3GB RAM और 64GB के internal storage के साथ ये smartphone मिल रहा है 6600 रुपे का आपको box पर 6GB RAM और 8GB RAM mention दिख रही होगी दोस्तों लेकिन ये virtual RAM को add करके लिखा गया है company के द्वारा ताकि हमें लगे कि हम तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा RAM वारा smartphone purchase कर रहे हैं Tecno Pop के box पर आपको mobile का design नजर आएगा Tecno Spark तो mobile का design box पर नहीं दिखाता backside में कुछ highlight features भी mention किये गए हैं इनके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा दोस्तों चलिए फटावट से दोनों box को open कर लेते हैं तब तक आप भी channel पर first time बिजट कर रहे हैं तो subscribe करना न बूले दोस्तों क्योंकि ऐसी videos आप के लिए मैं यहाँ पर regular लाता रहता हूं तो जैसी हमारे box open होते हैं जोस्तों तो सबसे उपर smartphone ही रखे हुए नजर आते हैं और इन पर जो रेफल लगे हैं इन पर भी काफी सारे details को mention किया गया है जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं दोनों smartphone dual studio speaker के साथ आते हैं और 90Hz का refresh rate इस price range के अंदर आपको दे रहे हैं इसके बाद box के अंदर देखते हैं तो यहां आपको मिलेंगे कुछ documents जैसे कि user guide और warranty card इसके बाद phone को safety देने के लिए दोनों ही smartphone दे रहे हैं flexible transparent silicon के soft cover और charger adapter बिलकुल same to same 10 watt के हैं 5 volt 2 ampere की output rating इन charger से phone को मिलती है और जो USB cable है दोस्तों type A to type C मिलती है और अब आते हैं दोनों smart phones पर तो दोनों smart phone का जो front side का look है वो एक जैसा है दोनों पर pre applied scratch guard मिलते हैं और दोनों ही smart phone punch hold display के साथ आते हैं इने फिल दोनों ही smart phone हाथ में बहुती comfortable है slim भी लग रहे हैं दोस्तों और light weight भी है जबकि आज का normal smart phone आपने देखे होंगे काफी size में बड़े रहते हैं दोनों smart phone की power को मैंने एक साथ on किया था टेक्नो pop 8 काफी fast on हो गया है दोस्तों अब back panel देखें दोनों smart phone के plastic polycarbonate body मिलती है विलकुल flat back panel है लेकिन अलग-अलग type की यहाँ पर जो pop 8 है इसमें काफी बड़िया designing आपको नजर आएगी दोस्तों जो काफी कमाल की लग रही है light के reflection में और भी बड़िया लग रहा है इस phone का look वहीं पर spar go 2024 का look भी काफी कमाल का है इस पर भी light का reflection बड़िया लग रहा है दोस्तों नीचे टेक्नो की branding camera medal को देखे तो दोनों ही स्मार्टफॉन साथ से आईफॉन से इंस्पायर होके अपना camera medal को बनाए है लेकिन एक अंतर है दोस्तों ये टेक्नो स्पार go 2024 में जो camera का frame है इस पर RGB टाइप की lighting नजर आ रही है जो बहुत ही कमाल की लग रही है दोस्तों dual camera के साथ आते हैं दोनों ही स्मार्टफॉन जिसमें mean primary camera टेक्नो पॉप दे रहा है 12 मेगाविक्सल का और 13 मेगाविक्सल का mean camera दे रहा है टेक्नो इस पार go 2024 बाकी दोनों supporter camera दिये गए हैं जिनने हम AI lens, depth या micro sensor camera बोल सकते हैं जिनका कोई use नहीं होता और साथ में LED flash light भी दी गई है फ्रेंट में दोनों ही स्मार्टफॉन 8 मेगाविक्सल का selfie camera दे रहे हैं और corner दोनों स्मार्टफॉन के हैं बिलकुल rounded और side में आपको मिलेगी power on key just उपर volume rocker, finger pin sensor भी power on key पर attached है उपर की side, दोनों स्मार्टफॉन में आपको speaker नजर आ रहे होंगे यानि कि यहां भी speaker है और नीचे की side भी speaker है तो बढ़िया हो गया अगर आप movie देखने के सौकिन हो तो मज़ेदार sound आपको सुनाई देगा left side में sim tray, दो sim card, एक memory card तीनों एक साथ लगा सकते हैं दोनों स्मार्टफॉन पर bottom में 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और speakers दिये गए हैं अब दोनों स्मार्टफॉन को तो हमने already boot करके रखा हुआ है बिल्कुल same wall paper हैं दोनों स्मार्टफॉन पर अब यहां पर जो brightness है इसे भी full कर देते हैं 100% ताकि display और अच्छे से हमें देखने को मिल जाए करीब से देखें दोनों स्मार्टफॉन के display को चाहिए वो colors हो चाहिए वो brightness हो बहुत बढ़िया है तो price के इसाब से दोस्तो 480 nits तक की peak brightness दे रहे हैं दोनों ही स्मार्टफॉन edge और bezels corner उपर से तो पतले हैं नीचे चिन थोड़ी सी ज़्यादा icon बिल्कुल same to same है और scroll up करते ही सारे application भी आपको बिल्कुल same नजर आएंगी दोनों स्मार्टफॉन में pre install application के साथ साथ कुछ-कुछ bloatware application phone में मौजूद मिलती हैं जो कि install तक नहीं होती लेकिन उन्हें आप disable कर सकते हैं टस्क दोनों का smooth और fast दिया गया है दोस्तो दोनों ही स्मार्टफॉन 90 Hz के refresh rate के साथ आते हैं बिल्कुल same display है दोनों की 6.56 inch की HD plus IPS LCD मिलती है जिनका aspect ratio 20 to 9 screen resolution 720 to 1612 pixel pixel density to 169 ppi और screen to body ratio 83.96% का दिया गया है height भी बिल्कुल same 163.69 mm 75.6 mm की आपको width मिलती है और thickness 8.55 mm की 186 gram के हैं दोनों smartphone और दोनों के अंदर 5000 mAh की battery लगी हुई है अब दोस्तों दोनों smartphone की setting को एक साथ open कर लेते हैं setting का जो interface है वो भी दोनों smartphone में आपको एक जैसा ही नजर आएगा दोस्तों और यहां आपको सारे के सारे option मिल जाते हैं सबसे उपर my phone का option जिसे हम open करें high OS के साथ आते हैं दोनों smartphone जिनका version है 13 device name model name को mention किया है android 13 के साथ आते हैं दोनों smartphone बिलकुल same processor लेके 1.6 GHz का octa core प्रोसेसर दिया गया है दोनों smartphone में और chipset Unisoc T606 का दिया गया है दोनों ही based है 12 NMK fabrication पर और graphic Mali G57 के मिल जाते हैं अब जो अंतर है दोस्तों वो है यहां पर RAM का 4 GB RAM तो मिलती है Tecno Pop में और Tecno Spark में मिलती है 3 GB RAM अब RAM आपने box पर देखे होगी बहुत ज़्यादा लिखी हुई थी तो RAM पर हमने click करना है इसके बाद Manfusion को option दिखता है यहां पर नीचे साइड virtual RAM में जाईए और यहां से RAM को 4 GB यहां से 3 GB RAM आप और बढ़ा सकते हैं तो virtual RAM का काफी support मिल जाता है दोनों smartphone में camera details को भी यहां पर mention किया हुआ है battery 5000 image की आती है दोनों smartphone पर बाकी आप camera भी देख लेते हैं दोनों smartphone का camera ही रह गया दोस्तों तो यहां पर कुछ object रखते हैं और इसके बाद camera क्लेटी कैसी है निकल के आती है तो यह देखे दोस्तों camera दोन Tecno Pop 8 यह Pop 80 है तो देख सकते हैं यहां पर Tecno Pop 8 ज्यादा better color प्रोवाइड कर रहा है लेकिन जो natural color है जो actual color है इसका यह ज्यादा अच्छे से Tecno Spark Go 2024 प्रोवाइड कर रहा है इसके अलावा zooming support दोनों smartphone में 4 गुना तक का मिल जाता है और यह दोनों के 4x zoom quality है दोस्तों अगर option को देखें तो दोस्तों दोनों smartphone में sort video, ai cam, beauty mode, what it mode, panorama, documents, air sort, time lapse और slow motion जैसे काफी सारे features camera में दिये गए है, front selfie camera देखते हैं दोनों smartphone का, video mode में है दोस्तों और बढ़िया लग रहा है Tecno Pop 8 का camera, यहां पर ai cam जाते हैं और आप देखें दोनों smartphone का, personally मुझे Tecno Pop 8 का camera ज्या अपने अपने price के हिसाब से अपने अपनी खूबियों के साथ आते हैं दोनों smartphone, काफी कुछ similarity है दोनों smartphone में, बस यहां पर 12MP, यहां 13MP का camera है, और बाकी दोस्तों 4GB RAM आपको मिलेगी Pop 8 में, और 3GB RAM Spark Go 2024 में मिलती है, storage type UFS 2.2 का दिया गया है, Pop में और Spark में eMMC 5.1 का मिलते ह RAM टाइप है, दोनों की LPDDR 4X की, तो personally मुझे Tecno Pop 8 ही ज़्यादा बैटर लगा दोस्तों, RAM ज़्यादा मिल रही है, Tecno Pop 8 में दोस्तों, बाकी तो सब कुछ एक जैसा है, camera का मत, सोचिए, colorful camera मिल जाता है, Tecno Pop 8 का आपको, और दोस्तों बाकी तो अपनी पसन है, सस्ते बज और 1600 रुपे में आपको मिल जाएगा Spark 200 रुपे उपर खर्च करने पर, बाकी आसा करता हो, मेरे द्वारती की जानकारी आप सब के जुरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे एक नया स्मार्टफोन पर्चेस करने में, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, तो चलिए मि वीडियो में आग लिए अनबॉक्सिंग के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद,